आहा, क्या rabdi है, काफ़ी डिलीशियस है ना। ये काफ़ी कम टाइम में बना है और ये काफ़ी टेस्टी है। फ्रेंड, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे instant rabdi की रेसिपी जो काफ़ी जल्दी बनकर तैयार हुई है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, काफ़ी लच्छेदार है और ये मुश्किल से 7 से 8 मिनट में बना है। तो चलिए हम तो जा रहे हैं इस rabdi को एंजॉय करने के लिए और आप देखिए इसका क्विक रेसिपी। हमने फ्लेम ऑन करके इस पर एक कढ़ाई चढ़ा दिया और इसमें हमने आधा लीटर दूध कढ़ाई में हमने रख लिए हैं rabdi के लिए। हमने rabdi के लिए 2 ब्रेड स्लाइस लिया है। इसके साइड का किनारा हम काट देंगे। साइड का किनारा काट करके इसके हमने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब इसे हम एक मिक्सी जार में इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने मिक्सर में ब्रेड को पीस लिया है। आप चाहे तो छोटे छोटे टुकड़े बनाकर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम कढ़ाई में डाल देते हैं इसे। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हमने आधा कप मिल्क पाउडर लिया है। इसमें हम थोड़ा सा मिल्क मिक्स करके इसका एक पेस्ट बनाएंगे। चलिए फ्रेंड, हमने जो मिल्क पाउडर लिया था उसमें हम ऐड करते हैं थोड़ा सा दूध। ये भी हल्का ल्यूकवार्म है। और इसे एक अच्छा स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। ये दूध ठंडा दूध ना ले, ये हल्का गर्म एकदम, जिसे हल्का गुनगुना कहते हैं, ये गुनगुना दूध है। देखिए फ्रेंड, हमने मिल्क पाउडर का एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना लिया है। मिल्क पाउडर के इस पेस्ट को हमें rabdi में डालना है और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है। मिल्क पाउडर डालेंगे तो इसका जो टेस्ट है एकदम बाहर जो हलवाई के दुकान में जो rabdi मिलती है ना, वैसा इसका टेस्ट आएगा। चलिए फ्रेंड, इसमें हम ऐड कर देते हैं आधा कप शक्कर। शक्कर को भी हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और rabdi को हम पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। देखिए फ्रेंड, हमारा rabdi जो है बनकर तैयार है। हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। हमें जो कंसिस्टेंसी चाहिए वो ऐसे ही कंसिस्टेंसी चाहिए। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा rabdi पसंद है तो आप इसे थोड़ा और पका सकते हैं, लेकिन ये ठंडा होगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा।
इसमें हम थोड़ी सी कटी हुई ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है तो डालें, नहीं तो रहने दें। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा गुलाब जल। आप चाहे तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, क्योरा वाटर भी डाल सकते हैं। अगर नहीं कुछ डालना है तो कुछ ना डालें। हमें गुलाब की खुशबू काफ़ी पसंद है, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा गुलाब जल ऐड करते हैं। अगर आपको पसंद नहीं है तो ना डालें। चलिए देखिए हमारा rabdi जो है काफ़ी जल्दी बन के तैयार हुआ है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए काफ़ी थिक है और हमें ऐसा ही चाहिए। चलिए अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं। चलिए फ्रेंड, अब हम हमारे rabdi को कर लेते हैं सर्व। वाह, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है इससे। ये अभी गर्म है थोड़ा, जब ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो थोड़ा इसे फ्रीज़ में रखें, थोड़ा हल्का ठंडा हो जाए फिर इसे इंजॉय करें। ये काफ़ी टेस्टी लगेगा। हमने हमारे rabdi को कर लिया है सर्व। अब इसे गार्निश करेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ। हमने rabdi को गार्निश कर दिया है। ये देखिए काफ़ी देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है, खाने में काफ़ी और भी डिलीशियस होगा। आप इस तरीके से बनाएं और इसे एंजॉय करें। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल का बटन भी दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी अपलोड करूँ तो आप उसे सबसे पहले देख पाएँ। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें और लाइक और कमेंट भी करें। चलिए फ्रेंड, मिलती हूँ मैं आपसे एक और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेस्टी खाएं और मस्त रहें। Bye bye.